अस्सलाम वालेकुम students, class seven maths countdown lecture ten. Students, इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव तक हमने प्रीवियस लेक्चर में किया था। आज हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है। Simplify three by seven plus five by nine minus minus two by three. अब स्टूडेंट्स, इसमें देखें, सिंप्लीफाई का मतलब है कि हमने इस क्वेश्चन को तब तक जो है वो सॉल्व करना है जब तक इसको सॉल्व करने की एबिलिटी इसमें प्रेजेंट रहेगी, ठीक है। मतलब कि ये हमारे पास थ्री बाई सेवन है प्लस फाइव बाई नाइन है और ये माइनस माइनस दोनों प्लस हो जाएंगे। अब इसमें ये मेंशन नहीं है कि इसमें हमने प्लस करना है या माइनस करना है, ठीक है। सिंप्लीफाई का मतलब है कि इसमें जो भी अरिथमेटिक ऑपरेशंस यूज़ हो रहे हैं उनको हमने सॉल्व करना है। सोल्यूशन में देखें, पहला हमारे पास है three by seven plus five by nine minus minus plus two by three. So इसमें देखें डिनोमिनेटर किसी का भी सेम नहीं है, यहाँ पर सेवन है, यहाँ पर नाइन है और यहाँ पर थ्री है। सो, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया था कि अगर हमने इनको प्लस या माइनस करना हो ए फ्रैक्शन की फॉर्म में, then best ये है कि हम इसका डिनोमिनेटर जो है वो सेम बना लें। अब इसमें देखें स्टूडेंट्स, सेवन को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे नाइन से, सेवन को यहाँ पर हमारे पास फाइव बाई नाइन है, इसको मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे सेवन से, प्लस यहाँ पर टू बाई थ्री है, इसको मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे ट्वेंटी वन से। थ्री को नाइन से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी सेवन प्लस सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा sixty three, then plus five by nine, five को सेवन से मल्टीप्लाई किया थर्टी फाइव, नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई किया सिक्सटी थ्री, प्लस टू को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई किया फोर्टी टू एंड थ्री को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी थ्री आ जाएगा। अब इसमें देखें स्टूडेंट्स, तमाम जो डिनोमिनेटर्स है वो सेम हो गए। जब डिनोमिनेटर सेम आ जाएं तो एलसीएम भी हमारे पास सेम आता है विच इज़ सिक्सटी थ्री। अब इसमें देखें twenty seven plus thirty five plus forty two and divide हो रहा है सिक्सटी। अब इन सबको हम प्लस करेंगे, प्लस करने से हमारे पास आंसर आता है one hundred four divided by sixty three. So ये हमारे पास आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का पार्ट वन। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखें, minus four by eleven plus minus two by three minus minus five by nine. अब इसके सोल्यूशन में देखें, पहले हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, minus four by eleven ये इलेवन है, इसका डिनोमिनेटर थ्री है और इसका डिनोमिनेटर नाइन है। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले क्या स्टेप है कि हम इसका डिनोमिनेटर जो है वो उसको सेम बनाएंगे। अब इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करें, देन हमारे पास क्या आता है नाइन्टी नाइन। देन थ्री को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आता है नाइन्टी नाइन और नाइन को इलेवन से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आता है ninety nine. So it means के माइनस फोर बाई इलेवन को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे नाइन से, माइनस टू बाई थ्री को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे थर्टी थ्री से, और नेक्स्ट ये देखिए माइनस और ये जो माइनस फाइव के साथ है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फाइव बाई नाइन को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे इलेवन से। सो स्टूडेंट्स हमारे पास आ जाएगा minus four multiply by nine minus का thirty six and eleven multiply by nine ninety nine and minus two multiply by thirty three equals to minus sixty six and three multiply thirty three equals to ninety nine. So plus five को इलेवन से मल्टीप्लाई किया फिफ्टी फाइव एंड इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई किया नाइन्टी नाइन। सो इसमें देखें स्टूडेंट्स, अब हमारे जो डिनोमिनेटर है वो सबका सेम हो गया है, तो एलसीएम भी हमारे पास क्या आ जाएगा नाइन्टी नाइन। अब इसमें माइनस थर्टी सिक्स और माइनस सिक्सटी सिक्स इन दोनों के साथ साइन नेगेटिव है, माइनस का साइन है, सो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, लेकिन इनको प्लस करने के बाद जो हमारे पास साइन होगा वो हम माइनस का मेंशन करेंगे क्योंकि दोनों के साथ माइनस है। इसके अलावा जो बड़ी अमाउंट के साथ ए, ए, साइन होता है वो हम मेंशन करते हैं। तो minus thirty six and minus sixty six को प्लस करके इसमें से माइनस कर देंगे फिफ्टी फाइव, तो हमारे पास आ जाएगा minus forty seven divided by nine. अब नेक्स्ट देखें इसका थर्ड पार्ट है minus one by six plus minus two by three minus one by three. So इसका सोल्यूशन देखें स्टूडेंट्स, इसमें हमारे पास माइनस वन बाई सिक्स है। अब बजाय इसके हमारे पास एलसीएम इसका हम सिक्स बना लेते हैं, बजाय इसके कि हम इसको जो है वो लेंथ ही मल्टीप्लाई करें। अब यहाँ पर हमारे पास सिक्स है, अगर हम थ्री को मल्टीप्लाई करें टू से तो हमारे पास सिक्स आ जाता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ इसका डिनोमिनेटर भी थ्री है और इसका डिनोमिनेटर भी थ्री है, हम इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर देंगे टू से। सो सोल्यूशन में देखें minus one by six minus two by three multiply and divide two minus one by three and multiply and divide two. इसमें देखें minus one by six, two two ज़ार फोर, थ्री टू ज़ार सिक्स एंड माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू एंड थ्री टू ज़ार सिक्स। अब इसमें देखिए हमारे पास डिनोमिनेटर सबका सेम है which is six. So denominator LCM हमारे पास क्या आ जाएगा सिक्स और minus one minus four and minus two हमारे पास आ जाएगा माइनस का सेवन डिवाइडेड बाय सिक्स।
So students question number seven है मल्टीप्लाई। इसमें हमने मल्टीप्लाई करना है four over fifteen by three by eight. इस बाय का मतलब है मल्टीप्लाई, ठीक है। बाय को हम रिमूव करके क्या लिखेंगे, मल्टीप्लिकेशन। सो इसमें देखें four by fifteen multiply three by eight. अब हम फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व, फिफ्टीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब देखें जब हम ट्वेल्व का टेबल टेन टाइम पढ़ें, ठीक है, तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व एंड ट्वेल्व टेन ज़ार वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी। सो हमारे पास आंसर आ जाएगा वन ओवर टेन। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखें, three over eleven by minus two by nine. So इसका सोल्यूशन देखें, हमारे पास है three by eleven multiply minus two by nine. अब इसमें देखें हम थ्री को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री टू ज़ार सिक्स और इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी नाइन। अब इसमें देखें ये माइनस सिक्स है और ये नाइन्टी नाइन है। अब हम इसका टेबल पढ़ेंगे, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन एंड थ्री थ्री ज़ार नाइन। सो हमारे पास आंसर आ जाएगा minus two by thirty three. अब इसका थर्ड वाला पार्ट देखें, हमारे पास है minus five by seven by fourteen over fifteen. So इसमें हमारे पास आ जाएगा minus five over seven multiply fourteen over fifteen. So इसमें माइनस फाइव को हम फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस सेवेंटी एंड सेवन को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव। सो इसको हम कटिंग करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा फोर्टीन माइनस का फोर्टीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी वन। अब इसमें देखें फोर्टीन एंड ट्वेंटी जो है ये मज़ीद जो है वो एक सेम टेबल पे जाते हैं। हम क्या करेंगे minus two by three, seven two ज़ार फोर्टीन एंड सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन। सो स्टूडेंट्स ये था हमारे पास Lecture 10 जिसमें हमने सिंप्लीफिकेशन की by plus minus and multiplication की। इसके रेलिवेंट अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।